My dear friends, चाहे स्टूडेंट स्कूल गोइंग हो या फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हों, ये टॉपिक Direct Indirect बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। My dear friends, let's start doing this topic today. इसको Narration भी कहा जाता है और इसका मतलब क्या है आप सबको पता होगा। आपके घर में छोटे बच्चे हैं या फिर आपने अपनी जो है रिलेटिव्स में देखे हैं छोटे बच्चे, वो क्या करते हैं? जब या आप छोटे थे तो आप क्या करते थे? हर बात जो है घर आके मामा को बताते थे या फिर घर आके बड़े सिस्टर को, ब्रदर को, पापा को आके बताते थे कि उसने ये कहा, मेरे फ्रेंड ने ये कहा, ठीक है। और घर आके ये जो बताने की बात है, जो स्कूल में हुआ या जो प्लेग्राउंड में हुआ, जो आप वहाँ की किसी के जो बात होती, जो उसने की होती है, घर आके अगर हम बताते हैं तो हम दो तरीके से बता सकते हैं। एक तो डायरेक्ट, डायरेक्ट तरीके से जो उसके वर्ड हैं वैसे ही बता दें, ठीक है। और दूसरा हम अपने वर्ड्स यूज़ कर लेते हैं, जैसे कि for example, she said I go to temple, ठीक है। सपोज़ किसी ने कहा है, किसी बच्चे की फ्रेंड ने कहा है मैं मंदिर जाती हूँ, ठीक है, और उसने आके घर अपने ममा को बताया है कि मेरी फ्रेंड ने कहा है कि वो मंदिर जाती है, ठीक है। तो वो दो तरीके से कह सकती है। एक तो ये वो बच्चा क्या कहेगा अपनी ममा को, she said, या उसका नाम भी ले सकते हैं, आई गो टू टेम्पल। अगर तो इस तरह से वो बता सकता है जैसे उसके शब्द थे वैसे ही बता देंगे, तो ये हो गई डायरेक्ट स्पीच। आई तो उसने कहा था ना उसके फ्रेंड ने, ठीक है। अब दूसरा तरीका है मम्मा को उसके बताने का कि वो अपने वर्ड्स यूज़ कर लेगी, वो बच्चा जो है अपने words, she said that she went to temple, ठीक है, या स्कूल जाती है तो स्कूल, टेम्पल जाती है तो टेम्पल, जो भी उसने कहा है हम उसको, ये जो है उसने अपने वर्ड लगा दिए कि उसने कहा कि वो टेम्पल जाती है, ठीक है। तो ये जो है ये इनडायरेक्ट तरीका है मम्मा को बात बताने का, अपने वर्ड्स लगा के, बात उसी की बताई है घर आके, लेकिन अपने वर्ड्स बता दिए। उसने कहा कि वो, अगर ऐसे बता दिया उसने कहा कि मैं टेम्पल जाती हूँ, तो ये उसके वर्ड है, ये डायरेक्ट हो गया जो उसके शब्द थे मुंह से निकले हुए, और ये हमारे, हमने अपने बना लिए लेकिन बात उसी की कही। तो छोटे बच्चों में ये जो क्वालिटी है ना, ये बहुत अच्छी होती है कि जो स्कूल हुआ, जो भी बाहर उनके साथ होता है, वो घर आके बताते हैं। ये बच्चों की हमेशा ही क्वालिटी रहनी चाहिए, चाहे बच्चे कितने भी बड़े हो जाएं, ठीक है, अपने पेरेंट्स के साथ अपनी सारी बातें शेयर करनी चाहिए। My dear friends, this is very good habit जो कि छोटे-छोटे बच्चों में होती है।
तो इससे जो होता है ना, पेरेंट्स हमेशा आपका भला सोचते हैं और उन्होंने कुछ ना कुछ आपको एडवाइस दे देनी है और कुछ ना कुछ रास्ता निकाल देना है, जो भी आप प्रॉब्लम्स बाहर फेस करते हो। सो, ये बीच में एडवाइस तो आपको पता है कुछ ना कुछ मैंने बोलना होता है, ठीक है। चलो फॉरगेट it now, अब चलते हैं अपने टॉपिक पे, ठीक है। तो ये जो होता है ना she said, she said जो है ये रिपोर्टिंग वर्ब है और आई गो टू टेंपल ये क्या है, ये रिपोर्टेड स्पीच है। अब बच्चे ये भी बड़ा कंफ्यूज होते हैं कि ये रिपोर्टिंग वर्ब है, ये रिपोर्टेड स्पीच है, ठीक है। तो बच्चे कहते हैं ये तो याद ही नहीं होता। तो आप इसको जस्ट वर्ब, ये जो she said इसको वर्ब समझ लो, और ये जो उसने बात कही है ये इन्वर्टेड कॉमे में होती है, जो उसी के शब्द होते हैं, ठीक है। तो ये रिपोर्टेड स्पीच ना समझो, इसको स्पीच कह दो, क्योंकि उसने बोले हैं, उसने जो बोला है वो स्पीच है, ठीक है, ये वर्ब है। तो ऐसे याद रख लो। वैसे इसको पूरा ही याद करना चाहिए, ये आपके इजी के लिए है, ठीक है, कि आपको डिफ़िकल्ट ना लगे। अब देखो इसको चेंज करने का तरीका क्या है। ये हमने डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज किया। She said, comma inverted comma को हमने इसकी जगह पे हमने लिख दिया दैट। ये हमेशा ही लिखना है, काफ़ी मोस्ट ऑफ the sentences में ये हमने दैट लगाना है। कुछ एक्सेप्शन हैं वहाँ पे नहीं लगाते, वो आगे चल के हम करेंगे। आई गो टू टेंपल, आई का शी बन गया, क्यों बना? क्योंकि उसने कहा कि मैं टेंपल जाती हूँ, मैं मंदिर जाती हूँ, तो उसने कहा कि वह, वह का फिर कहाँ से देखेंगे, यहाँ से, जिसने कहा होता है उसी का ये हम शी लगा देंगे, ठीक है, आई नहीं लगाएंगे। वह स्कूल जाती है, तो ये गो का वेंट बन गया, फर्स्ट फॉर्म का सेकंड फॉर्म आ गया। ये मैं आगे चल के आपको रूल्स कराती हूँ कि क्यों आया, ठीक है। टू टेम्पल, अभी तो आप यही याद रखो कि इस तरह से ये हो गया, ठीक है। सेंटेंस इसका डायरेक्ट का हमने इनडायरेक्ट बना दिया। अभी मैंने आपको बताया कि रिपोर्टिंग वर्ब और रिपोर्टेड स्पीच जो है ये क्या होती है। अब आपने क्या करना है, Direct Indirect जब भी आपको पेपर में आता है, चाहे स्कूल के हैं बच्चे या फिर एंट्रेंस एग्ज़ाम के हैं, तो जब भी ये आता है तो आपने ये देखना है कि रिपोर्टिंग वर्ब में क्या लगा हुआ है, सेड लगा हुआ है कि सेज लगा हुआ है कि will say लगा हुआ है। अगर तो सेज और will say है तो बात बहुत इजी है, फिर तो आपको ये जो वर्ब की चेंजेस हैं वो याद करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये याद रखो किसने कहा है वो चेंजेस हो जानी और दैट लग जाना है, that's it. तो दैट तो आपको पता, अभी मैंने बताया कॉमा इन्वर्टेड कॉमा कट करके दैट लग जाएगा। अब ये देखो मैंने क्या बताया, अगर सेड लगा है तो चेंजेस होंगी, उसके रूल्स आगे चल के हम करते हैं। अभी इतना ही देखो, अगर सेज या will say है तो फिर हमने सिर्फ ये ये कट करके दैट लगाना है। आई का शी हो गया क्योंकि वह वह जाती है तो वह यहाँ से देख के हम शी लगाएंगे, तो गोज, गो का गोज ये तो आपको पता ही है कि फर्स्ट ये जो सिंगुलर है इसके साथ ई एस लग जाएगा, है तो ये भी फर्स्ट फॉर्म ही, टू टेम्पल, ठीक है।
नेक्स्ट आ गया she will say I go to temple, इसका भी वैसे ही रहेगा, she will say, ये, ये चेंज होके दैट आ गया, तो यहाँ पे she goes to temple. बाकी you need to check just this thing that अगर सेज, सेज है या will say है तो आगे टेंस में कोई फ़र्क नहीं आना। देखो ये टेंस गो का गो ही रहा है, वो सिंगुलर है तो हमने ई एस लगा दिया, तो इसका सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म कोई चेंज नहीं हुआ, ठीक है, वर्ब में कोई चेंज नहीं हुआ। ये मैंने आपकी कन्वीनियंस के लिए लिखा है कि अगर आई है तो शी या ही, अगर दे है जो बोलने वाला है, बोलने वाला आई कहता है तो यहाँ से देखो शी है तो शी आ जाएगा, यहाँ अगर ही है तो ही आ जाएगा। अगर बोलने वाला दे है, यहाँ पे दे है तो फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, दैट के बाद they said they, they said they, ठीक है, दे है तो दे ही आ जाएगा। अगर गीता है यहाँ पे, Geeta said that she went to temple, Geeta के साथ शी लग जाएगा। दोबारा दोबारा हम बार बार नाउन नहीं बोलते, तो यहाँ प्रोनाउन यूज़ कर दिया। अगर ये मेल है या बॉय है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ही लगा देंगे, ठीक है। तो that was our first lecture और session so far as direct indirect are concerned. I hope this will appearing to you, this will be appearing to you very easy. Thank you, bye bye.